इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे BCD subtraction और BCD subtraction किस तरह Binary subtraction से डिफरेंट है वो भी डिस्कस करेंगे और BCD subtraction का जो procedure है परफॉर्म करने का उसको समझेंगे। ठीक है जी? तो सबसे पहले आते हैं सब्ट्रैक्शन का जो एक हमारा प्रोसेस है वो ये है minuend minus subtrahend equals to difference, ये नॉर्मल सा फार्मूला है, पर इसमें दो केस बनते हैं। एक है माइनुएंड ग्रेटर देन सब्ट्राहेंड, ठीक है, जिसमें डिफरेंस जो हमारा आता है वो पॉजिटिव आता है। दूसरा केस है माइनुएंड लेस देन सब्ट्राहेंड, जिसमें रिजल्ट हमारा नेगेटिव आता है। ठीक है जी, तो ये तो हो गया हमारे करने के लिए। अब आते हैं डिजिटल मशीन को। अब डिजिटल मशीन को पॉजिटिव या नेगेटिव नंबर कैसे बताएंगे? तो पॉजिटिव नंबर तो बाइनरी में जो है वो एज इट इज़ है, पर जब नेगेटिव नंबर आता है तो नेगेटिव नंबर को या तो वंस कंप्लीमेंट से या टूस कंप्लीमेंट से बाइनरी के केस में करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर एक क्लू ये है कि जो बाइनरी नंबर ले रहे हैं वो है बेस टू नंबर हमारे पास। ठीक है, और जो BCD नंबर है या डेसिमल नंबर है, है ना, आ, तो जैसे हमारा डेसिमल नंबर है वो क्या है हमारा बेस टेन। ठीक है, तो टूज कंप्लीमेंट लेके करते हैं बाइनरी को, तो बेस टेन लेके करते हैं डेसिमल नंबर को सब्ट्रैक्शन। अगर आप बेस टेन लेके कर रहे हैं और यानी टेंस कंप्लीमेंट लेके कर रहे हैं तो आ, किसी डेसिमल नंबर का सब्ट्रैक्शन, तो वो भी करेक्ट आएगा। जैसे टूज कंप्लीमेंट से आएगा वैसे ही इससे आएगा। और ऐसे ही ऑक्टेल के लिए अगर आप एट्थ कंप्लीमेंट, ऑक्टेल नंबर है तो एट्थ कंप्लीमेंट ले लो। ठीक है, ऐसे ही हेक्साडेसिमल है तो सिक्सटीन कंप्लीमेंट लेके हो जाएगा सब्ट्रैक्शन। तो जो से नंबर का जो भी बेस है उससे उसका कंप्लीमेंट लेके अगर आप उसको सब्ट्रैक्शन कर रहे हो तो वो हो जाएगा, करेक्ट रिजल्ट देगा। ठीक है जी, तो अब आते हैं वापस यहीं पे। तो माइनस माइनस सब्ट्रहेंड हो गया, ये हो गया। आ, हाँ, तो अब एक एग्जांपल ले लेते हैं। तो अब ये मैं यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि BCD जो सब्ट्रैक्शन है वो Binary subtraction से किस तरह डिफरेंट है। ठीक है, तो BCD में जो कोड है वो चार बाइनरी डिजिट का कोड है। ठीक है, तो वो कोड अगर नाइन के नाइन मतलब नाइन के इक्विवेलेंट तक आता है या नाइन से बिलो तक आता है तो तो वो करेक्ट है। अगर उससे ऊपर आता है तो उसमें सिक्स ऐड कर देते हैं। ठीक है, या उसमें से कोई कैरी जनरेट हो रही हो तभी उसमें सिक्स ऐड कर देते हैं। तो दो केस हैं हमारे पास। हाँ, बोरो भी ऐड होता हो तब भी, पर वो एडिशन के केस में है, है ना। पर कुछ मैंने प्रोग्राम देखे हैं तो वो क्या कर रहे हैं, वो सब्ट्रैक्शन के केस में भी उसमें ऐड कर रहे हैं। ठीक है, तो अब जैसे कि मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ और मैं बताता हूँ किस तरह गलत है, और इसको देख लें ज़रा। तो दोनों केस देखो, जब हम कोई सब्ट्रैक्शन का कुछ algorithm बना रहे हैं या कोई procedure बना रहे हैं तो वो यूनिवर्सल होना चाहिए, मतलब किसी भी किसी भी तरह के नंबर के लिए या किसी भी तरह के माइनोएंड या सब्ट्रहेंड के लिए हर नंबर पे वो काम करे। ठीक है, तो वो अलग बात, नंबर सिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहा हूँ। जैसे कि आपने नंबर सिस्टम लिया डेसिमल, तो जीरो से नाइन तक की ही डिजिट होंगी। ठीक है, तो उसमें ए आर एफ नहीं ले सकते हो, तो इस तरह का है। तो जो न्यूमरल्स हैं उस पार्टिकुलर जो नंबर सिस्टम है उसमें जो नंबर हैं उसके अकॉर्डिंग। ठीक है, तो सभी के लिए का यूनिवर्सल का मतलब है उस पार्टिकुलर नंबर सिस्टम की बात कर रहा हूँ। ठीक है जी, आगे चलते हैं।
तो पहले डेसिमल में लेते हैं तो एक मैंने सेवन लिया और एक मैंने थ्री लिया, इसमें से इसको माइनस किया तो रिजल्ट आया फोर। अब सेवन का मैं बीसीडी कोड लेता हूँ तो वो बनता है ज़ीरो वन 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 और थ्री का जो बनता है वो बनता है हमारा ज़ीरो ज़ीरो वन वन। इसमें से इसको माइनस करोगे, ठीक है, तो वन वन ज़ीरो हो गया, वन में से वन गया ज़ीरो हो गया, वन ज़ीरो ये आ गया, डायरेक्ट माइनस हो गया। दूसरा केस है आप टूज कम्प्लीमेंट लेके कर सकते हो, ठीक है। तो डायरेक्ट हम माइनस ऐसा भी कर सकते हैं, पर बेसिकली क्या होता है, जो हमारा अरिथमेटिक जो माइक्रोप्रोसेसर का जो ए एल यू होता है, एक हाफ एडर फुल एडर आपने पढ़ा है, तो ऐसे ही हाफ सब्ट्रैक्टर और फुल सब्ट्रैक्टर भी पढ़ा है। तो कहने का मतलब है जब सब्ट्रैक्ट करते हैं तो इस तरह का काम हो रहा है, है ना। पर होता क्या है, सब्ट्रैक्शन का उसमें सर्किटरी को ऐड नहीं करते हैं, क्योंकि एडिशन की जो सर्किटरी है, जो एडर है, उसी पे ही सब्ट्रैक्शन परफॉर्म हो जाता है। अब कैसे हो जाता है उसको देख लेते हैं। तो वो ये वाला है मेथड टूज कम्प्लीमेंट लेके, बाइनरी नंबर का टूज कम्प्लीमेंट ले लो, जो हमारा सबट्रेंड है जिसको माइनस करना है उसका टूज कम्प्लीमेंट लेते हैं और उसके साथ ऐड करा देते हैं, ठीक है। तो उसी सर्किटरी पर दोनों काम हो जाते हैं। तो हमारा क्या है उसमें जो ए एल यू में जो हमारा स्पेस है और सर्किट एडिशनल सर्किटरी ऐड करने का एक तो वो बच जाता है, उसकी जगह कुछ और लगा सकते हैं, ठीक है, और कॉस्ट कटिंग हो जाती है आईसी फैब्रिकेशन में, ठीक है। अब आगे आते हैं टूज कम्प्लीमेंट पे। तो टूज कम्प्लीमेंट में आए तो ज़ीरो वन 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 और इसका टूज कम्प्लीमेंट लेंगे, पहले वंस कम्प्लीमेंट करो और प्लस वन कर दो, तो वन वन ज़ीरो ज़ीरो तो इसका वंस कम्प्लीमेंट हुआ और वन वन ज़ीरो वन इसमें प्लस वन, तो यानी माइनस थ्री का टूज कम्प्लीमेंट हुआ वन वन ज़ीरो वन। अब इसको ऐड कर देते हैं, तो इसमें इस केस में ऐड करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस का साइन लगा देता हूँ, यहाँ प्लस कर देता हूँ, ठीक है। तो इसको ऐड करेंगे वन वन ज़ीरो, यहाँ पर भी ज़ीरो, यहाँ पर वन आ गया, ये ज़ीरो और ये वन, इसको डिस्कार्ड कर देते हैं, कैरी आया, चार बिट से बाहर निकल गया तो कैरी आया, इसको डिस्कार्ड कर देते हैं, ठीक है। तो ये भी फोर आ गया, तो ये केस हो गया। तो पहला वाला केस सेटिस्फाई हो रहा है, ठीक है। अब आते हैं दूसरे वाले केस पे, दूसरा केस सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं हो रहा, अब इसको देख लेते हैं। तो आप कर रहे हो आ, मतलब हम कर रहे हैं थ्री माइनस सेवन, ठीक है। तो अब इस बार क्या है, सेकंड वाला केस है, अगर ये जस्टिफाई हो जाता है इसमें तो ठीक है। अच्छा, इसको अगर ये तो बाइनरी कोड मान के कर रहे हैं अभी हम, ठीक है। तो बाइनरी कोड से Binary subtraction से किस तरह डिफरेंट है BCD subtraction, उसको समझेंगे, ठीक है। तो अच्छा, अभी यहाँ पर तो ये BCD subtraction और Binary subtraction सेम लग रहे हैं, क्योंकि ये जो कोड है ये फोर का बीसीडी कोड है, ठीक है। तो रिजल्ट हमारा फोर आना चाहिए और यहाँ पर जो बीसीडी कोड आ रहा है वो भी फोर का आ रहा है, तो सही है, दोनों के लिए काम कर रहा है। BCD subtraction और Binary subtraction दोनों सब सेम लग रहे हैं यहाँ पर, है ना। तो यहाँ पर भी फोर आ रहा है। पर अब जब ये वाला केस लेते हैं सेकंड वाला, यहाँ पर ये केस ये वाला जस्टिफाई नहीं होता है। अब इसको देख लेते हैं। तो थ्री के लिए आपने लिया यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो वन वन और सेवन का जो बनेगा, सेवन का कोड है ये, ठीक है। इसका वंस कम्प्लीमेंट लिया तो बना वन ज़ीरो ज़ीरो और इसमें प्लस वन कर देंगे तो वन ज़ीरो ज़ीरो और वन हुआ, ठीक है जी। उसके बाद इसको फिर ऐड कर दिया, तो ऐड करके यहाँ पर जब इसको ऐड करेंगे तो ये बनेगा वन वन, यहाँ पर ज़ीरो, यहाँ पर फिर ये हमारा आया इधर ज़ीरो, इधर आया वन और इधर आया वन, ठीक है जी। तो ये बना हमारा वन वन ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। पर हमारा आना चाहिए माइनस फोर, कोड आया ये वन वन ज़ीरो ज़ीरो। अब वन वन ज़ीरो ज़ीरो कोई बीसीडी कोड नहीं है, है ना। पर अब अगर आप उसको, ये तो हो गया बाइनरी में आया, ठीक है। दूसरा केस आप ऐसे भी कर सकते हो, बाइनरी में हमने टूस कम्प्लीमेंट लेके करा है और पर जो रिजल्ट आया है वो वन वन ज़ीरो ज़ीरो आया है और वो किसी का बीसीडी कोड नहीं है, किसी भी डेसिमल डिजिट का। तो अब क्या करें, तो सिक्स ऐड करके देख लेते हैं, है ना। अगर नाइन से ऊपर आता है कुछ बीसीडी कोड तो उसमें सिक्स ऐड करके देख लेते हैं। तो इसमें जब आप zero zero sorry zero one one zero six add करोगे तो जीरो वन, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जीरो और ये वन, ये अब भी फोर नहीं है, ठीक है। नीचे की फोर डिजिट अभी भी फोर शो नहीं कर रही है, तो इसका मतलब अब यहाँ पर कहीं गड़बड़ है या हमारे procedure में गड़बड़ है। तो यहाँ इस पॉइंट पे Binary subtraction और BCD subtraction में डिफरेंस आ जाता है, ठीक है जी। तो यहाँ पर मैंने इसको डायरेक्ट माइनस किया था, ठीक। यहाँ पर भी आप डायरेक्ट माइनस कर सकते हैं, जैसे जीरो जीरो वन वन लिया, जब इसको आप माइनस करोगे सेवन का बनता है जीरो वन वन वन, जब इसको आप डायरेक्ट माइनस करोगे, यानी वो सबट्रैक्टर वाला सर्किट लगा के, है ना, जैसे फुल एडर और हाफ एडर और इस तरह का, अगर वो सर्किट लगा करोगे तो ये काम होगा। तो वन में से वन जाएगा जीरो जीरो, यहाँ पर क्या है, ये बोरो ले लेगा तो बोरो ले लेगा, इस पर वन जीरो है, वन जीरो में से वन गया वन आया, तो यहाँ पर भी वन है, कहीं से बोरो पीछे से लिया है, ठीक है। तो बोरो वाली जो फ्लैग व्लैग है या इस तरह का कुछ है वो हो जाएगा, तो वन वन जीरो जीरो आएगा रिजल्ट तब भी, ठीक है। तो बाइनरी में तो ये टूज कम्प्लीमेंट है, अब जिसका भी आया इसका टूज कम्प्लीमेंट ले लो, टूज कम्प्लीमेंट लेंगे तो क्या बन जाएगा जीरो जीरो वन वन, और इसमें हम क्या कर देंगे प्लस वन कर देंगे तो ये बन जाएगा जीरो वन जीरो जीरो, ठीक है। तो टूज कम्प्लीमेंट कर रहे हैं तो उसके हिसाब से बाइनरी के अकॉर्डिंग, Binary subtraction के अकॉर्डिंग ये रिजल्ट करेक्ट है, पर BCD subtraction के अकॉर्डिंग तो ये रिजल्ट हमारा नहीं आ रहा है, ठीक है। तो फिर बीसीडी procedure में तो कुछ है ही नहीं कि भाई टूज कम्प्लीमेंट लेके करना है, इस तरह करना है, बाइनरी नंबर को लेके करते हैं टूज कम्प्लीमेंट, बीसीडी को लेके तो नहीं करते, ठीक है जी। तो अब यहाँ पर इसका procedure हमें इसको थोड़ा सा करेक्ट करना पड़ेगा। अब इसका procedure देखते हैं। तो जैसे कि बाइनरी नंबर के लिए टूज कम्प्लीमेंट लेते हैं, ऐसे ही अगर डेसिमल नंबर है तो टेंस कम्प्लीमेंट लेके करना है, है ना। तो डेसिमल नंबर के लिए टेंस कम्प्लीमेंट लेके करेंगे, तो सेम बीसीडी वाले केस में भी है। तो अब इसको ही आगे बढ़ा देते हैं। अब सेवन थ्री को जैसे मैंने यहाँ पर लिया हुआ है, दो केस मैंने सेवन थ्री से करके दिखाया, एक थ्री सेवन के करके दिखाया। तो ये वाला यहाँ पर, ये जो वाला केस है जिसमें माइनोएंड लेस देन सबट्रेंड है, उस केस में BCD subtraction और Binary subtraction दोनों डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है जी। और BCD subtraction इस वाले केस में जस्टिफाई नहीं हुआ है, अभी तक रिजल्ट हमारा वो करेक्ट आया नहीं है बीसीडी के फॉर्म में। अब आते हैं फिर वापस इधर।
तो जो बीसीडी सर्किटरी है इस वाले इस पर काम नहीं करेगी, क्योंकि वो हमने जो डिज़ाइन करी है वो या तो प्लस सिक्स करने के लिए डिज़ाइन करी है या इस तरह का है कि उसका वो टेंस कॉम्प्लीमेंट लेने के लिए डिज़ाइन करते हैं, क्योंकि procedure वही है। अब आगे चलते हैं, सेवन में से थ्री माइनस करना है तो थ्री का हमने क्या ले लिया, टेंस कॉम्प्लीमेंट। तो टेंस कॉम्प्लीमेंट लोगे तो क्या करोगे, तो, अ, नाइन माइनस थ्री करेंगे तो सेवन आया, सेवन बनेगा नहीं, सिक्स आएगा, सिक्स आया और इसमें प्लस वन कर देंगे तो सेवन, तो ये हो गया इसका, अ, थ्री का, ये थ्री का हो गया हमारा टेंस कॉम्प्लीमेंट, और सेवन प्लस सेवन कर दो, ठीक है, तो आया हमारा फोर्टीन, तो फोर इधर आया वन इधर, तो वन कैरी है, इसको डिस्कार्ड कर देंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया इस मेथड से कि आपने इसका, अ, जो थ्री है इसका लिया आपने टेंस कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। अब दूसरा केस, अब यहाँ पर सेवन माइनस थ्री कर रहे थे तो पहला केस तो यहाँ पे भी करेक्ट हो रहा था। अब दूसरे वाले केस पे आते हैं, बीसीडी वाले केस में, तो बीसीडी वाला केस तो यहाँ पे भी करेक्ट हो रहा है, सेम आ रहा है रिजल्ट जो बीसीडी कोड वाला है। अब इसके लिए क्या करते हैं, अब इसके लिए यहाँ पर, अ, थ्री ले लेते हैं और इसमें से क्या कर रहे हैं, सेवन को माइनस कर रहे हैं। तो सेवन को माइनस कर रहे हैं तो सेवन का टेंस कॉम्प्लीमेंट लेते हैं पहले, तो नाइन में से पहले सेवन को माइनस करेंगे, नाइन में से सेवन को माइनस करेंगे तो आएगा टू, प्लस वन करेंगे, ये बन गया टेंस कॉम्प्लीमेंट, थ्री हो गया। अब थ्री प्लस थ्री करेंगे, ठीक है जी, थ्री प्लस थ्री किया तो आया हमारा सिक्स, ठीक है जी। तो नाइन में सेवन गया टू, टू में प्लस वन किया थ्री, इन दोनों को ऐड किया तो आंसर आया सिक्स, ठीक है जी। अब यहाँ पर एक चीज़ और देखने वाली बात है, जब हमारा सिक्स रिजल्ट आ रहा है इधर थ्री में सेवन ऐड करके, तो आना चाहिए हमारा माइनस फोर, है ना, पर यहाँ पर क्या आ रहा है, सिक्स आ रहा है। अब ये सिक्स क्या है, ये रिजल्ट जो हमारा नेगेटिव में है, किसका, माइनस फोर के। तो जैसे माइनस थ्री को टेंस कॉम्प्लीमेंट में सेवन से इंडिकेट करते हैं, वैसे ही सिक्स को, ठीक है, जो सिक्स है वो टेंस कॉम्प्लीमेंट है किसका, माइनस फोर का। अब इसके चेक करने के लिए क्या करो, जैसे कि यहाँ पर रिजल्ट आया वन वन जीरो जीरो, तो हमने इसका वन कॉम्प्लीमेंट, इसका वापस हमने टू कॉम्प्लीमेंट लिया। ऐसे ही जब सिक्स आया तो इसका फिर क्या लेना है, टेंस कॉम्प्लीमेंट लेना है। तो जब टेंस कॉम्प्लीमेंट लोगे तो फिर नाइन माइनस सिक्स करोगे, ठीक है, थ्री आया और प्लस वन करोगे तो फोर आएगा, ठीक है। तो जो सिक्स है वो हमारा क्या है, माइनस फोर का टेंस कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है जी। अब इसको आप करके देख सकते हैं, अ, बीसीडी में भी। तो सेम केस को ले लेता हूँ, थ्री सेवन, तो थ्री का कोड बनता है हमारा जीरो जीरो वन वन, ठीक है। सेवन का कोड बनता है बीसीडी कोड, सेवन का बीसीडी कोड बनता है जीरो वन वन वन, नाइन में से हमने क्या किया था, इसको सेवन को माइनस किया था यहाँ पर, तो नाइन एक नंबर लेना पड़ेगा जीरो जीरो वन, इसका भी कोड क्या लेना पड़ेगा हमें, बीसीडी कोड, और उसमें से माइनस करेंगे किसको, सेवन को। तो सेवन को जब माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा जीरो वन वन वन, तो रिजल्ट जो आएगा वो हमारा यहाँ पर जीरो, और इससे कह रहे ये सब क्या हो गया, इधर जीरो हो गया, नहीं यहाँ पर आएगा वन, तो वन जीरो और ये जीरो जीरो, तो ये टू का आ गया। इसमें प्लस वन करेंगे तो ये बन जाएगा हमारा इसका कोड जीरो जीरो वन वन बन जाएगा, ठीक है। तो जीरो जीरो वन वन, तो यहाँ पर क्या हुआ, थ्री तो इधर है, है ना, जीरो जीरो वन वन, और यहाँ पर भी क्या हुआ, जीरो जीरो वन वन। जब इन दोनों को ऐड करोगे तो सिक्स का बनेगा, यानी जीरो वन वन जीरो बनेगा, ये आया, ठीक है। फिर इसका आप वापस अगर इसका आप लोगे टेंस कंप्लीमेंट, तो जीरो वन वन जीरो जो है ये कोड किसका है, ये आ, मतलब जो सिक्स जो आंसर आएगा तो सिक्स आंसर इंडिकेट कर रहा है कि ये माइनस फोर, ठीक है, माइनस फोर का टेंस कॉम्प्लीमेंट में रिजल्ट आया, यानी रिजल्ट जो है हमारा नेगेटिव में आया, ठीक है जी। अब इसको चेक कैसे करना है, तो इसको वापस टेंस कॉम्प्लीमेंट कर देंगे, टेंस कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो ये बन जाएगा फिर, तो नाइन यानी वन जीरो जीरो वन से इसको माइनस करेंगे सिक्स को, तो जीरो वन वन जीरो, तो यहाँ पर आएगा ये जीरो जीरो वन वन, और इसमें प्लस किया तो ये बन गया हमारा जीरो वन जीरो जीरो। तो इस तरह का है, जैसे यहाँ पर क्या है इस तरह का है, तो इस तरह इसका procedure अलग है। तो जो BCD subtraction है, तो BCD subtraction में क्या करेंगे, सब्ट्रहेंड का हमेशा टेंस कॉम्प्लीमेंट लेके और जो है माइनवेंड के साथ ऐड करेंगे। कैरी आएगा तो डिस्कार्ड कर देंगे, अगर कैरी नहीं आया तो रिजल्ट हमारा क्या है, नेगेटिव है, ठीक है। जो रिजल्ट आया है वो हमारा क्या है, टेंस कॉम्प्लीमेंट में आया है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर टूस कॉम्प्लीमेंट में आया, जब Binary subtraction में करते हैं तो टूस कॉम्प्लीमेंट में अगर रिजल्ट नेगेटिव आया है, डिफरेंस अगर हमारा नेगेटिव आया है तो वो टूस कॉम्प्लीमेंट में आया, ठीक है जी। तो इस तरह का है। तो इसमें कैसे, इसमें जो डिफरेंस है आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, procedure समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम अब दो डिजिट को लेके हम उसको एक प्रोग्राम लिखेंगे, असेंबली लैंग्वेज प्रोग्राम, ठीक है। और वीडियो को लाइक करें, प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरा चैनल और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, ऑलराइट। चलिए, और इसमें अगर आपको कुछ इशू है, कुछ डाउट है तो आप इसमें प्लीज़ कमेंट करें और अप्रिशिएट करने के लिए भी कमेंट कर सकते हैं, ठीक है जी। चलिए, thank you.